तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं keylogger के बारे में कि जो keylogger है वो क्या है, इसके बारे में मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ। और एक कंप्यूटर यूज़र और एक मोबाइल यूज़र को ये पता होना चाहिए कि जो keylogger है वो क्या है, इसके बारे में उन लोगों को पता होना चाहिए। सो अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो इस वीडियो को ज़रूर देखना, तो आपको पता चल जाएगा। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं, जान लेते हैं keylogger के बारे में। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि सभी लोगों को नवरात्रि का बहुत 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 शुभकामनाएं और मेरे बंगाली दोस्तों को भी दुर्गा पूजा का बहुत बहुत शुभकामनाएं। सो दुर्गा पूजा में भी मज़े करना और नवरात्रि में भी मज़े करना। और अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों अभी के टाइम में keyboard कौन यूज़ नहीं करता, सभी लोग keyboard को यूज़ करते हैं क्योंकि मोबाइल कंप्यूटर सभी लोग यूज़ करते हैं, इसलिए keyboard भी अभी के टाइम में सभी लोग यूज़ करते हैं, है ना?
मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
ठीक है, नहीं सिखाता। लेकिन क्या कभी ये सोचा है कि आपने अभी तक अपने keyboard पर जो कुछ भी टाइप किया है वो सब कुछ नोट हो रहा है? आपने अभी तक अपने जिन जिन साइट पर पासवर्ड दिया है वो सब कुछ नोट हो रहा है? किसको क्या ईमेल किया है, किसको क्या मैसेज किया है वो सब कुछ नोट हो रहा है? क्या कभी ये सोचा है? नहीं ना। लेकिन दोस्तों ये हो सकता है, अगर आपके सिस्टम में ये keylogger है तो ये हो सकता है आपने अभी तक जो कुछ भी टाइप किया है वो सब कुछ नोट हो रहा है और वो लीक भी हो सकता है। ये हो सकता है अगर आपके सिस्टम में keylogger है तो। लेकिन शायद आप लोग अभी ये सोच रहे हो कि ये keylogger है क्या। तो दोस्तों अगर मैं आप लोगों को इसके बारे में बताऊँ तो आप लोगों को कैसा लगेगा?
<laughs> बहुत अच्छा लगेगा।
तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो दोस्तों अगर keylogger के बारे में बात करें तो ये जो keylogger है ना, इसके नाम से ही शायद आप लोगों को समझ आ रहा है कि ये आपके टाइप किया गया हर की को लॉक करना चाहता है, जो इसके नाम से ही शायद आप लोगों को समझ आ रहा है। और ये जो keylogger है इसके काम के बारे में मैं अगर आप लोगों को बताऊँ तो इसका काम ये है कि आप अपने keyboard पर जो कुछ भी टाइप करते हो उसको नोट करना ही इसका काम है। आप किसी भी साइट पर जो पासवर्ड दे रहे हो, कौन से सीक्वेंस पर दे रहे हो, उसको नोट करना ही इसका काम है। ये जो keylogger है ये उन सारी चीज़ों को नोट करता है। और इससे क्या होता है कि आप किसी भी साइट पर जो भी पासवर्ड हो वो नोट हो जाता है। मतलब आप keyboard पर जो कुछ भी टाइप करेंगे उसको नोट करता है ये keylogger. और इससे क्या होता है कि इससे आपको खतरा हो सकता है क्योंकि इससे आपका जो डेटा है वो लीक हो सकता है। लेकिन ये कैसे हो सकता है, यही सोचा है ना। तो दोस्तों अगर इसके बारे में बात करें तो मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं कि जो keylogger है ना वो दो तरीके के होते हैं, एक है सॉफ्टवेयर बेस और एक है हार्डवेयर बेस। ये दो तरीके के keylogger होते हैं और इन दोनों keylogger के बारे में जानने के बाद ही आप समझ जाएंगे कि कैसे आपका जो डेटा है वो लीक होता है। इन दोनों keylogger के बारे में जानने के बाद आप ये समझ जाएंगे। और इन दोनों keylogger के बारे में मैं आप लोगों को एक एक करके बताऊंगा। और पहले जिस keylogger के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा वो है सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger. तो दोस्तों अगर सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger के बारे में बात करें तो ये जो keylogger है ना ये ज़्यादातर मलेशियस ऐप के साथ होते हैं। मतलब जो मलेशियस ऐप होता है ना, जिनको हम बहुत टाइम क्लिक करते हैं, बहुत टाइम बहुत लोग हैं जो मलेशियस ऐप को क्लिक करते हैं डाउनलोड करने के लिए, लेकिन उसको डिलीट भी कर देते हैं, तुरंत ही उसको डिलीट भी कर देते हैं बहुत लोग। लेकिन उस टाइम क्या होता है कि ये जो keylogger है ना, वो उन मलेशियस ऐप के साथ ही रहते हैं और वो आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाते हैं। आपको पता भी नहीं चलता, लेकिन वो आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि वो जो मलेशियस ऐप के जो keylogger है वो आपके सिस्टम में आने के बाद आपका जो सारा डेटा है वो ले लेता है। मतलब आप keyboard में जो कुछ भी टाइप करते हो, अपने मोबाइल के keyboard में जो कुछ भी टाइप करते हो वो सब कुछ नोट करता है। और इससे क्या होता है, अगर आप किसी साइट पर पासवर्ड देते हो तो वो भी लीक हो जाता है, कि किसी को मैसेज करते हो तो वो भी लीक हो जाता है, क्योंकि वो जो keylogger है वो सारा डेटा लेकर अपने जो यूज़र है, मतलब उस keylogger का जो मालिक है उसके पास भेज देता है। और इससे क्या होता है कि आपका जो डेटा है वो लीक होने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और लीक हो भी जाता है। और ये आपको पता भी नहीं चलता, लेकिन वो लीक हो जाता है। लेकिन बहुत टाइम ऐसा भी होता है कि जो keylogger है ना, उनको हम खुद डाउनलोड करते हैं। कैसे? तो दोस्तों आप लोगों ने शायद ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा होगा जो लोग हर टाइम अपने मोबाइल का जो keyboard है उसको चेंज करते रहते हैं। मतलब अपने मोबाइल का जो keyboard है उसका लेआउट को बार बार चेंज करते रहते हैं। मतलब किसी टाइम वॉलपेपर वाला लेआउट लगा देता है, किसी टाइम लाइव लेआउट लगा देते हैं। ऐसे करते हुए आप लोगों ने बहुत सारे लोगों को देखा होगा, क्योंकि बहुत लोग ये करते हैं। लेकिन इसी टाइम जो है ना, हम लोग की लॉगर्स को डाउनलोड कर लेते हैं, क्योंकि ये सारे जो काम है इसको करने के लिए हमको कोई ऐप डाउनलोड करना पड़ता है, जिससे कि हम अपने keyboard पर वॉलपेपर लगा सकते हैं, अपने keyboard को लाइव बना सकते हैं, ऐसे हम कर सकते हैं। इसलिए हमें कोई ऐप डाउनलोड करना पड़ता है। तो उस ऐप के साथ भी बहुत टाइम की लॉगर्स रहते हैं जो आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाता है, जो आपको पता भी नहीं चलता और आपका सारा डेटा हैक भी हो जाता है। और इस टाइम क्या होता है कि उन लोगों के पास आपके सिस्टम का एक्सेस रहता है, पूरे सिस्टम का एक्सेस उनके पास चला जाता है, जिससे कि वो आपके सिस्टम के पूरी तरीके से धज्जियाँ उड़ा सकते हैं, आपके सिस्टम को पूरी तरीके से बर्बाद कर सकते हैं। ये पावर उनके पास चला जाता है और ये आपको पता भी नहीं चलता ये कैसे हो गया है ना। और अगर आपको इससे बचना है तो ऐसे चीज़ करना बंद कर दीजिए। मतलब हर टाइम अपने keyboard को लेआउट को बार बार चेंज मत कीजिए। बेसिकली उस लेआउट को ही यूज़ कीजिए जो आपके मोबाइल में दिया गया है, वही सेफ रहता है। सो आई होप कि आप लोग सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger के बारे में समझ चुके हो। और ज़्यादातर समय हम खुद ही सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger को डाउनलोड करते हैं, क्योंकि बहुत टाइम बहुत लोग ऐसे हैं जो कोई अनट्रस्टेड वेबसाइट से एपीके डाउनलोड कर लेता है, किसी अनट्रस्टेड वेबसाइट से कोई गाना डाउनलोड कर लेता है, कोई ऐप डाउनलोड कर लेता है, बहुत जगह से कोई ना कोई एपीके बहुत लोग डाउनलोड करते रहते हैं। तो ये जो है ना, इन सारे चीज़ों के साथ जो keylogger है वो होता है, मतलब होगा मैं ये नहीं कह सकता, लेकिन ये हो सकता है उनके साथ keylogger रह सकता है। सो अगर आपने डेटा को सेफ रखना चाहते हो तो इन सारी चीज़ों को मत करो।
सो आई होप कि आप लोग सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger के बारे में समझ चुके हो। और अगर ये सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger है, इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में बात करें तो ये जो सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger है इसका कोई भी एडवांटेज नहीं है। मैं नहीं मानता कि ये जो सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger है इसका कोई एडवांटेज होता है, क्योंकि ये जो सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger होता है ना, इनको हर कोई नहीं बना सकता। जो लोग वेब डेवलप करते हैं, जो लोग ऐप डेवलप करते हैं, बस वही लोग इसको बना सकते हैं। सो, इसीलिए अगर आप कभी भी किसी और से ये जो सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger है इनको बनाते हो, ये सॉफ्टवेयर keylogger बनाते हो किसी और के ऊपर नजर रखने के लिए कि वो क्या क्या टाइप करता है, तो इस टाइम आप तो उसके ऊपर नजर रख सकते हो उस सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger से कि वो क्या क्या टाइप कर रहा है, उसका डेटा आपको मिल जाएगा। लेकिन ये भी हो सकता है कि जिसने उस keylogger को बनाया है उसने ऐसा सेटिंग बनाया है कि आपके पास भी डेटा जाएगा और उसके पास भी डेटा जाएगा। सो इसलिए उसके पास भी डेटा जा रहा है, सो प्रॉब्लम हो गया ना। सो इसीलिए ये जो सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger है इसको मैं एडवांटेज में नहीं लेता हूँ, क्योंकि इसका कोई एडवांटेज है ही नहीं। और अगर डिसएडवांटेज के बारे में बात करें तो ये सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger है इसका बहुत सारे डिसएडवांटेज है, क्योंकि आपको पता भी नहीं रहता है कि आपके मोबाइल में कब ये जो keylogger ये इंस्टॉल होता है और कब आपका डेटा लेकर चले भी जाते हैं। बेसिकली keylogger बहुत कम ही आते हैं हमारे मोबाइल में, लेकिन जब आते हैं ना पूरा डेटा ले लेता है, क्योंकि कुछ ही दिनों के अंदर वो आप उनको पूरा डेटा मिल जाता है आपके सिस्टम का। और इसीलिए ये जो सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger है इनको मैं एडवांटेज में बिल्कुल नहीं लेता और आपको भी नहीं लेना चाहिए। सो आई होप कि आप लोग सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger के बारे में समझ चुके हो। और अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट keylogger की तरफ, जो कि है हार्डवेयर बेस्ड keylogger. तो दोस्तों अगर हार्डवेयर बेस्ड keylogger के बारे में बात करें तो ये जो keylogger है ये एक डोंगल जैसा दिखता है, मतलब ये पेन ड्राइव जैसा दिखता है, बिल्कुल ऐसा दिखता है ये जो हार्डवेयर बेस्ड keylogger होता है। और जो सॉफ्टवेयर बेस्ड keylogger है ना उसको आप देख नहीं सकते, वो आपके सिस्टम के अंदर रहता है। लेकिन ये जो हार्डवेयर बेस्ड keylogger है ना इसको आप देख सकते हो क्योंकि ये ऐसा दिखता है। और ये जो हार्डवेयर बेस्ड keylogger है ना ये सीपीयू और keyboard के जो जैक है, मतलब जो USB पोर्ट है, उनके बीच में लगता है ये। मतलब keyboard का जो USB जैक है वो डोंगल के अंदर लगता है और जो डोंगल है वो सीपीयू के अंदर लगता है। और इससे क्या होता है कि जो सीपीयू और जो keyboard है उसके बीच में जो keylogger है वो रहता है। और इस टाइम क्या होता है कि अब आप जो कुछ भी टाइप करोगे उस keyboard के ऊपर तो वो जो सारा डेटा है वो सारा इनपुट सीपीयू के अंदर तो जाएगा, लेकिन वो पहले वो जो डोंगल है, वो जो keylogger है उसके अंदर स्टोर होके जाएगा। उसके अंदर सारा डेटा पहले स्टोर होगा सीक्वेंस के थ्रू। आप कैसे कैसे सीक्वेंस पर टाइप कर रहे हो वैसे सीक्वेंस में उसके अंदर वो सारा डेटा स्टोर होगा, उसके बाद वो सारा जो इनपुट है वो सीपीयू के अंदर जाएगा। और इससे क्या होगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका जो डेटा है वो कब नोट हो चुका है, आपका जो इनपुट है वो कब नोट हो चुका है, जो आपको पता भी नहीं चलेगा। और ये जो keylogger है ये बेसिकली घर में कोई भी यूज़ नहीं करता, क्योंकि कौन घर में इस keylogger को यूज़ करते हैं। ज़्यादातर ये जो keylogger है ना ये वो लोग यूज़ करते हैं जिनके सिस्टम बहुत लोग यूज़ करते हैं। मतलब जो साइबर कैफेज होते हैं ना वहाँ पर ये जो कीलॉगर्स है ना वो बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। लेकिन इसलिए मैं ये नहीं कह रहा कि हर साइबर कैफे में ये keylogger को यूज़ किया जाता है, बहुत कम साइबर कैफे में ये keylogger यूज़ किया जाता है। लेकिन जो लोग इस keylogger को यूज़ करते हैं, जो साइबर कैफे इस keylogger को यूज़ करते हैं, उनको बहुत ज़्यादा डेटा मिल सकता है आपका।
कैसे? क्योंकि अगर आप अब भी किसी साइबर कैफे में जाकर अपने डेटा को एक्सेस करते हो, किसी ऑनलाइन साइट को एक्सेस करते हो, तो इस टाइम ये होगा कि आपका जो डेटा है वो उनको मिल जाएगा। और इससे क्या होगा कि जो साइबर कैफे का मालिक है उसको पता चल जाएगा कि आप कौन से साइट को एक्सेस कर रहे थे, कौन सा पासवर्ड है उस साइट का, ये सब उसको पता चल जाएगा और इससे आपको खतरा हो सकता है। सो अगर आप कभी भी किसी साइबर कैफे में अपने डेटा को एक्सेस करते हो तो पहले ये चेक कर लो कि उस सीपीयू के पीछे कोई भी keylogger है या फिर नहीं, जो बिल्कुल ऐसा दिखता है। सो इसलिए पहले देख लो, अगर उस पर ऐसा कोई चीज़ लगा हुआ है तो उस सीपीयू पर मत बैठो, मतलब उस कंप्यूटर पर मत बैठो। उससे क्या होगा कि आपका जो डेटा है वो चोरी होने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। सो आई होप कि आप लोग इस keylogger के बारे में भी समझ चुके हैं। लेकिन जैसे जैसे हमारा दुनिया एडवांस हो रहा है वैसे वैसे जो keylogger है ना उसको भी एडवांस किया जा रहा है। क्योंकि पहले तो हमें ऐसा keylogger यूज़ करना पड़ता था, मतलब ये जो पेन ड्राइव जैसा keylogger है ना इसको यूज़ करना पड़ता था, और अब भी इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। लेकिन अभी के टाइम में जो keylogger है ना वो आपके keyboard के अंदर ही सेट कर दिया जाता है, जिसको की ड्राइव मॉड्यूल कहा जाता है। और ये जो ड्राइव है ना इसको बहुत टाइम जिसने लगाया है वो खुद निकाल कर ले जाता है, लेकिन ये संभव नहीं है क्योंकि कौन कहाँ से खरीद रहा है ये किसी भी को पता नहीं होता। सो इसीलिए अभी के टाइम में क्या किया जाता है कि जो ड्राइव है ना उनको wireless कनेक्शन में बिठाया जाता है, क्योंकि वो जो ड्राइव है वो ऑटोमेटिकली wireless के थ्रू जो डेटा है वो ट्रांसफ़र कर सके। ये अभी के टाइम में बनाया जा रहा है जो ऑटोमेटिकली आपका जो डेटा है वो ट्रांसफ़र कर देता है। और सबसे ज़्यादा डरावनी बात तो ये है कि अभी के टाइम में तो आप लोगों ने ब्लूटूथ keyboard का यूज़ ज़रूर किया होगा, क्योंकि बहुत लोग हैं जो इस ब्लूटूथ keyboard का यूज़ करते हैं। सो अगर इस टाइम आपके उस ब्लूटूथ keyboard में कोई wireless की ड्राइव मॉड्यूल लगा हुआ है और आपका जो डेटा है वो नोट करा है, तो इस टाइम क्या होगा कि उस ब्लूटूथ wireless के थ्रू जो डेटा है वो ट्रांसफ़र भी हो जाएगा। लेकिन शायद आप लोग अभी ये सोच रहे हो कि ब्लूटूथ keyboard का तो जो रेंज है वो तो कम है, वो तो बस उतने जगह में सपोर्ट करता है। हाँ दोस्तों, उतने जगह में सपोर्ट तो करता है, लेकिन आपका जो keyboard है वो आपके सिस्टम के साथ कनेक्ट होता है, तो वो जो ड्राइव है वो आपके सिस्टम के साथ भी कनेक्ट हो जाता है और कनेक्ट होने की वजह से आपके सिस्टम में जो डेटा है वो उसको यूज़ करके डेटा को ट्रांसफर कर देता है, जो आपको पता भी नहीं चलता है। सो इसीलिए अभी के टाइम में ऐसे ड्राइव बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। सो जो ब्लूटूथ keyboard है उसमें ये रह सकते हैं, लेकिन इसलिए मैं ये नहीं कह रहा कि सारे ब्लूटूथ keyboard में ही ये रहते हैं और आप लोग ब्लूटूथ keyboard को यूज़ मत करो। आपको ब्लूटूथ keyboard यूज़ करना चाहिए क्योंकि अभी के टाइम में हमारा दुनिया एडवांस बन रहा है, इसलिए हमें भी एडवांस बनना है। सो इसलिए आपको उन सारी चीज़ों को यूज़ करना है, लेकिन थोड़ा सा देख कर कैसे, क्योंकि ये जो की ड्राइव मॉड्यूल है ना वो कोई भी ट्रस्टेड कंपनी नहीं लगाता है। मतलब जो बड़े बड़े ट्रस्टेड कंपनीज होते हैं जिनके प्रोडक्ट हम खरीदते हैं वो कभी भी ये नहीं करते हैं। फुटपाथ में जो keyboard हमें मिल जाते हैं, फुटपाथ में बहुत ब्लूटूथ keyboard आपको मिल जाएंगे बहुत कम पैसे में। ऐसे बहुत जगह है जहाँ पर आपको ये सब मिल जाएंगे। कोई भी कंपनी होता है उसका कोई भी नाम, उसका नाम आप सुनोगे ही नहीं, ऐसे बहुत सारे कंपनीज होते हैं। तो इस टाइम उनके जो keyboard है उसके अंदर वो हो सकता है।
क्योंकि जो बड़े बड़े कंपनीज है जिनका नाम हम जानते हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा अपने keyboard को सेल करते हैं, जिनका मार्केट बहुत बड़ा है, जैसे कि फॉन्टेक हो गया, एप्पल हो गया, और भी बहुत सारे कंपनी है जो लोग keyboard बनाते हैं, ब्लूटूथ keyboard बनाते हैं, सो उन लोगों पर आप ट्रस्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आप किसी फुटपाथ से कोई keyboard खरीदते हो, कोई ब्लूटूथ keyboard खरीदते हो, तो ऐसा हो सकता है जिसका कंपनी का नाम आप खुद भी नहीं जानते, जिसका नाम कभी आपने सुना ही नहीं, वैसा keyboard अगर आप खरीदते हो तो ऐसा हो सकता है कि आपका जो ब्लूटूथ keyboard है उसके अंदर की ड्राइव मॉड्यूल मौजूद हो। सो इसीलिए आपको हर समय अगर keyboard खरीदना है तो किसी ट्रस्टेड कंपनी का खरीदे जिससे आपका keyboard सेफ रहेगा। और ये जो keylogger है इसका यूज़ अभी भी बहुत ज़्यादा होता है, पहले भी होता था और अब भी बहुत ज़्यादा होता है और बाद में भी बहुत ज़्यादा होगा। और इसलिए बहुत बड़े बड़े बैंकिंग साइट ने एक नया काम कर दिया अपने वेबसाइट पर, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि वहाँ पर अगर आप अपने डिटेल्स पर भरते हो, मतलब कोई बड़े बैंक के डिटेल्स आप भर रहे हो, किसी बैंक वेबसाइट पर आप कोई डेटा भर रहे हो, तो उस टाइम आप अपने खुद के कंप्यूटर का keyboard यूज़ नहीं कर सकते, कोई सॉफ्टवेयर keyboard भी आप अपने कंप्यूटर का यूज़ नहीं कर सकते। बस उस वेबसाइट में जो keyboard दिया गया है उस टाइम उस वेबसाइट का जो keyboard है उसको ही आपको यूज़ करना पड़ेगा, उस keyboard को यूज़ करके ही आपको डेटा देना पड़ेगा। इससे क्या होगा कि अगर आपके keyboard में कोई ड्राइव मौजूद भी है तो वो भी डेटा, उसको भी डेटा नहीं मिलेगा, और अगर कोई Software keylogger है उसको भी डेटा नहीं मिलेगा, क्योंकि जो सॉफ्टवेयर keyboard है वो उस वेबसाइट का है, इसीलिए उसको डेटा नहीं मिलेगा। और ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि बहुत बड़े-बड़े कंपनी, बहुत बड़े-बड़े बैंक साइट ऐसा कर रहे हैं और ये करना भी चाहिए जिससे आपका डेटा सेफ रहेगा। और ये किया भी इसलिए गया है कि उनके जो यूज़र है उनका डेटा सेफ रहे। और ये जो keylogger है ये बेसिकली ऐसे ही काम करता है, वो आपका जो डेटा है उसको चोरी करता है और अपने यूज़र के पास भेज देता है, जिससे कि उस यूज़र को पता चल जाता है कि आपके सिस्टम का एक्सेस पॉइंट क्या है। सो आई होप कि आप लोग हार्डवेयर बेस्ड keylogger के बारे में समझ चुके हैं। सो अगर आप लोगों को इन दो keylogger के बारे में समझ आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना। लेकिन शायद आप लोग अभी ये सोच रहे हो कि ये जो keylogger है इससे बचने का क्या कोई रास्ता नहीं है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, इससे बचने का भी रास्ता है। सो अगर आप लोगों को मैं उन रास्तों के बारे में बताऊं तो आप लोगों को कैसा लगेगा?
<laughs> बहुत अच्छा लगेगा।
तो दोस्तों जो keylogger है उससे बचने का भी रास्ता है और उन रास्तों के बारे में मैं आप लोगों को अब बताता हूँ। तो दोस्तों जो पहला रास्ता है वो ये है कि आपको कभी भी कोई मलिशियस ऐप को डाउनलोड नहीं करना है, मतलब किसी अनट्रस्टेड वेबसाइट पर नहीं जाना है, किसी भी अनट्रस्टेड वेबसाइट से किसी भी तरीके की ऐप डाउनलोड नहीं करना है, किसी भी तरीके की लिंक पर क्लिक नहीं करना है, क्योंकि उन सारी चीज़ों में जो keylogger है वो रह सकता है और आपके सिस्टम में आ सकता है। सो अगर आपको इन सारी चीज़ों में ध्यान रखना पड़ेगा, इन सारी चीज़ से दूर रहना पड़ेगा, तो आपका जो डेटा है वो सेफ रहेगा। सो आई होप कि आप लोग पहले रास्ते के बारे में समझ चुके हैं। और अब बात करते हैं हमारे दूसरे रास्ते के बारे में। तो दोस्तों दूसरा रास्ता कंप्यूटर यूजर्स के लिए है, जो लोग अभी भी साइबर कैफे में जाते हैं, साइबर कैफे में जाकर कोई अपने वेबसाइट को एक्सेस करता है, तो मैं आप लोगों को इतना बता दूं कि साइबर कैफे में अगर आप अपने किसी वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हो तो पहले बस ये देख लो कि उस साइबर कैफे के सीपीयू के पीछे ऐसा कोई डोंगल लगा हुआ है या फिर नहीं, मतलब जो keyboard है, मतलब जो keylogger है वो लगा हुआ है या नहीं। लेकिन इसलिए ये नहीं कि आपको साइबर कैफे में जाना ही नहीं है, आप साइबर कैफे में जा सकते हो, क्योंकि हर साइबर कैफे ऐसा नहीं करता, बस कुछ कुछ साइबर कैफे है जो ऐसा करते हैं, जो अपने लोगों के डेटा को चोरी करते हैं, लेकिन ज़्यादातर साइबर कैफे ऐसा नहीं करता। लेकिन बस चेक कर लीजिए कि उसके पीछे कोई भी डोंगल लगा हुआ है या फिर नहीं, अगर नहीं है तो आप उसके ऊपर बैठ जाइए। सो आई होप कि आप लोग हमारे दूसरे रास्ते के बारे में भी समझ चुके हैं। और अब बात करते हैं हमारे तीसरे रास्ते के बारे में, जो कि है लास्ट रास्ता। तो दोस्तों जो लास्ट रास्ता है वो ये है कि अगर आपको कभी भी लगता है कि आपका जो सिस्टम है उसके अंदर keylogger है, क्योंकि बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि उनके सिस्टम में keylogger है, तो ये आप कैसे जान पाओगे? तो इसका बस एक छोटा सा रास्ता है जिसे कि आप जान सकते हो कि आपके सिस्टम में कोई keylogger है या फिर नहीं। तो दोस्तों वो रास्ता ये है कि आपको अपने सिस्टम का जो टास्क मैनेजर है उसको ऑन करना पड़ेगा और ये देखना पड़ेगा कि उस पर कोई भी तरीके की keylogger है या फिर नहीं। लेकिन टास्क मैनेजर को आप ऑन कैसे करोगे? तो इसलिए आपको control plus alt plus delete press करना पड़ेगा और आपका जो टास्क मैनेजर है वो ऑन हो जाएगा। और उसके बाद आपको बैकग्राउंड प्रोसेस में जाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कोई भी की लॉग्स चल रहा है या फिर नहीं। अगर ऐसा कुछ चल रहा है तो उसको उसी टाइम बंद कर दीजिए, तो आपके सिस्टम में keylogger नहीं रहेगा। अगर वो रहता है तो, अगर नहीं रहता है तो वहाँ पर आपको किसी भी तरह के की लॉग्स नहीं दिखाए जाएंगे। सो आई होप कि आप लोग हमारे लास्ट रास्ते के बारे में भी समझ चुके हो और अगर आप इन तीनों रास्ते को फॉलो करते हो तो शायद आप keylogger से बच सकते हो। सो आई होप कि आप लोग keylogger के बारे में पूरी तरीके से समझ चुके हो, keylogger के बारे में जान चुके हो। सो अगर आपको keylogger के बारे में पूरी तरीके से समझ आ चुका है, keylogger के बारे में आप लोगों ने जान चुके हो, तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना ताकि इस वीडियो से आपके दोस्त को भी थोड़ा सा मदद मिल सके, वो भी जान सके keylogger के बारे में, क्योंकि हर कंप्यूटर यूजर और हर मोबाइल यूजर को ये पता होना चाहिए कि जो keylogger है वो क्या है और उसका काम क्या है, ये हर यूजर को पता होना चाहिए। सो, इसीलिए शेयर जरूर करना। और अगर हमारे चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन बटन को प्रेस करना ताकि ऐसे जो इंटरेस्टिंग वीडियोस है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और हाँ, अगर आप लोग चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर दे दिया है। वहां से जाके आप लोग मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। और आप लोगों को कमेंट करना पड़ेगा कि ये जो वीडियो है ये आपको कैसा लगा, अच्छा लगा या फिर बुरा लगा, बुरा लगा तो क्यों लगा, अच्छा लगा तो क्यों लगा, मतलब इस वीडियो के बारे में आप लोगों को फीडबैक देना पड़ेगा इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में। इससे क्या होगा, हम अपने नेक्स्ट वीडियोस को और ज़्यादा इंप्रूव कर पाएंगे आप लोगों के लिए। और आप लोगों को कमेंट देना है, मतलब फीडबैक हमें देना है, क्योंकि उसकी मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए आप लोगों को फीडबैक मुझे ज़रूर देना है। और फिर से सभी लोगों को नवरात्रि का बहुत बहुत शुभकामनाएं और मेरे बंगाली दोस्तों को भी दुर्गा पूजा का बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए।